नमस्कार, SILK TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ विकास कुमार। कोरोना वायरस के बढ़ते खतरे को देखते हुए देश के तमाम बड़े शहरों को लॉकडाउन कर दिया गया है। रविवार की शाम बिहार सरकार ने भी लॉकडाउन की घोषणा कर दी। लॉकडाउन की बात सुनकर बहुत से लोग घबरा गए हैं, वहीं अफवाहों ने भी इस परेशानियों को और बढ़ा दिया है। लेकिन लोगों को लॉकडाउन से परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। सरकार लॉकडाउन के दौरान आम लोगों का पूरा ख्याल रखती है। भारत ही नहीं बल्कि दुनिया के कई देश इंग्लैंड, अमेरिका, फ्रांस, इटली एवं स्पेन में भी सरकार ने लॉकडाउन का आदेश दे दिया है। कोरोना वायरस के संक्रमण को रोकने का अब तक कोई इलाज नहीं मिल पाया है। इससे बचने का एक ही रास्ता है, वह है संक्रमित व्यक्ति से बचाव। जिस तेजी से लगातार कोरोना वायरस संक्रमित व्यक्तियों की तादाद बढ़ रही है, उसे देखते हुए बिहार सरकार ने भी लॉकडाउन की व्यवस्था लागू की है ताकि लोग एक दूसरे से कम मिल सके। सरकार के तमाम आदेशों के बावजूद भी कुछ लोग इसका पालन नहीं कर रहे हैं। रविवार को बिहार में कोरोना वायरस से दो व्यक्ति की मौत हो गई। फिलहाल कोरोना से ग्रसित दो पीड़ित मरीज का इलाज पटना के अस्पताल में चल रहा है। कोरोना वायरस से किसी को भी डरने की ज़रूरत नहीं है और न ही लॉकडाउन से। लॉकडाउन एक ऐसी इमरजेंसी व्यवस्था है जो एपिडेमिक या किसी आपदा के वक्त शहर में सरकार द्वारा लागू की जाती है। लॉकडाउन की स्थिति में उस क्षेत्र के लोगों को घरों से निकलने की अनुमति नहीं होती है। उन्हें सिर्फ दवा या अनाज जैसी ज़रूरी चीज़ों के लिए बाहर आने की इजाज़त मिलती है या फिर बैंक से रुपये निकालने के लिए भी घर से बाहर जा सकते हैं। शहर में रहने वाले स्थानीय लोगों को स्वास्थ्य या अन्य खतरों से बचाव के लिए इसे लागू किया जाता है। कोरोना संक्रमण के बढ़ते केसेस को देखते हुए बिहार में भी लॉकडाउन किया गया है। आपको बता दें कि चीन में सबसे पहले कोरोना वायरस संक्रमण का मामला सामने आया था, इसीलिए सबसे पहले वहां लॉकडाउन किया गया। इटली में बिगड़ती स्थिति को देखते हुए वहां की सरकार ने भी लॉकडाउन का आदेश जारी कर दिया। इटली की स्थिति दिन प्रतिदिन काफ़ी खराब होती जा रही है। वहां कोरोना के वजह से मरने वालों की संख्या चीन से कहीं ज़्यादा हो गई है। ऐसे में इटली के प्रधानमंत्री ने पूरे देश को लॉकडाउन कर दिया है। जब कोई देश किसी आपदा से जूझ रहा हो तो ऐसे समय में देशवासियों को एकजुट होकर आपदा से लड़ने की ज़रूरत होती है। इसीलिए वर्तमान में जो हमारे देश के हालात हैं, इसको देखकर हम सबों को एकजुट होने की ज़रूरत है और सरकार के नियमों का सख्ती से पालन करने की ज़रूरत है। SILK TV भी इस आपदा की घड़ी में सभी लोगों से अपने घरों में रहने की अपील करती है। ज़्यादा ज़रूरी होने पर ही घरों से बाहर निकलें, स्वच्छ रहें, स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें और अपनों का ख्याल रखें।